नमस्कार, स्वागत है आप सभी का द न्यूज़ 15 में और मैं हूं आपके साथ शिवानी मांगवानी। आइए नजर डालते हैं इस खास रिपोर्ट पर। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को एंड तक देखें, साथ ही डेली अपडेट्स के लिए आज ही हमें सब्सक्राइब कर दें। Tu Jhoothi Main Makkaar, ये नाम लगातार सुर्खियों में बना हुआ है, क्योंकि जैसे ही ये फिल्म रिलीज हुई है उसके बाद से ही सिनेमा घर एकदम फुल नजर आ रहे हैं, क्योंकि पठान के बाद ये बॉलीवुड की दूसरी ऐसी फिल्म है जो दर्शकों को अपनी ओर खींच पाई है। इस फिल्म की स्टोरी तो लोगों को पसंद आ ही रही है, लेकिन जो सबसे ज्यादा लोगों को दीवाना बना रहा है वो है रणबीर और श्रद्धा की अमेजिंग केमिस्ट्री, जिसको फैंस खूब प्यार दे रहे हैं। वहीं अगर इस फिल्म की अब तक की कमाई की बात करें तो फिल्म ने अब तक कुल बावन करोड़ के आसपास कलेक्शन कर लिया है। तो चलिए इस फिल्म की सफलता को लेकर लोगों का क्या कहना है, साथ ही उनकी ये Movie कितनी पसंद आ रही है, आइए जानते हैं।
Tu Jhoothi Main Makkaar film कैसी लगी?
Uh, it was really nice movie. You should must watch.
दोनों की केमिस्ट्री कैसी लगी?
It's really nice. उनकी केमिस्ट्री काफ़ी अच्छी लग रही है दोनों की।
अच्छा, फिल्म में फैमिली ड्रामा बहुत है, तो वो चीज़ कैसी लगी?
हाँ, वो थोड़ा सा ओवर लगा मेरे को उसका ड्रामा। बाकी हम्म, काफ़ी फिट बैठती है, बट लास्ट में जो वो एकदम उसकी फैमिली वहाँ पे चली गई एंड ये साथ में रह रहे हैं, तो वो चीज़ काफ़ी कॉन्ट्रडिक्ट हो रही है, तो उसका थोड़ा लॉजिक मेरे को कम समझ आया।
अच्छा, फिल्म कितनी इमोशनल है ये जानना चाहेंगे?
लास्ट के मोमेंट पर थोड़ी इमोशनल है, जब फैमिली का होता है ना कि चूज़ करना पड़ता है उसको कि भाई फैमिली चाहिए या भाई वाइफ चाहिए, तो वो सीन थोड़ा इमोशनल है, पर एंड बहुत अच्छा है।
फिल्म जो है दो घंटे चालीस मिनट की है, तो कितना बोर करती है बीच में?
नहीं, बोर नहीं करती, बहुत अच्छी Movie है।
कैसी केमिस्ट्री लगी रणबीर कपूर और श्रद्धा कपूर फर्स्ट टाइम आए हैं?
बस तो बहुत अच्छा लगा।
कैसी है?
Very good, very nice.
कुछ बताएंगे फिल्म कैसी?
अच्छी थी काफ़ी।
क्या चीज़ अच्छी लगी फिल्म में, बेस्ट पार्ट क्या लगा?
मतलब नॉर्मल फिल्म्स में जैसे फैमिली से अलग रखते हैं, इस बार इन्होंने फैमिली को काफ़ी इंपॉर्टेंस दिया कि लास्ट में कि फैमिली के साथ एक हैप्पी फैमिली के साथ एक इंडिपेंडेंट लड़की।
Tu Jhoothi Main Makkaar आपके हिसाब से कौन सबसे ज़्यादा झूठ बोलता
लड़का। हाँ जी।
है? फिल्म में दोनों की केमिस्ट्री कैसी लगी?
अच्छी थी।
अच्छा, फिल्म कैसी लगी?
बेकार बेकार।
फिल्म कैसी लगी?
अच्छी।
अच्छी है। फिल्म कैसी लगी?
नाइस।
दोनों की केमिस्ट्री कैसी लगी? रणबीर कपूर की एक्टिंग कैसी लगी?
It's too nice.
Pathaan film का रिकॉर्ड लगता है जो अब तक बॉक्स ऑफिस पे कलेक्शन किया है वो ब्रेक कर पाएगी?
हिट है भाई।
हिट है।
हाँ जी।
क्या पार्ट है जो बेस्ट पार्ट क्या लगा फिल्म का?
Action part, action part.
अच्छा, एक्शन पार्ट। बाकी फिल्म जो है फैमिली ड्रामा बहुत है, तो वो चीज़ कैसी लगी?
फैमिली ड्रामा, ड्रामा अच्छा नहीं लगा, हिट पार्ट के।
फिल्म कैसी लगी?
अच्छी थी।
अच्छी थी। रणवीर, श्रद्धा कपूर की एक्टिंग कैसी लगी?
First class.
टेन आउट ऑफ कितनी रेटिंग देना चाहेंगे?
Eight out of ten.
अच्छा, श्रद्धा कपूर और रणबीर कपूर फर्स्ट टाइम आए हैं बड़े पर्दे पर, तो कैसी लगी दोनों के बीच की केमिस्ट्री?
It is good.
दो घंटे चालीस मिनट की Movie है, कहीं बोर करती है? डायरेक्शन कैसा?
No, it was good enough. One time watch है, एंटरटेनिंग है।
तो कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही डेली अपडेट्स के लिए आज ही हमें सब्सक्राइब कर दें।